प्यारे विद्यार्थियों, आज हम प्रथम वर्ष कला के प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत महाकवि भास के स्वप्नवासवदत्तम नाटक के चतुर्थ अंक के पाँचवें, छठे और सातवें श्लोक की व्याख्या देखेंगे। चतुर्थ श्लोक के बाद में गद्य से प्रारंभ करते हैं। राजा और विदूषक प्रमद वन में बैठे हुए आपस में वार्तालाप कर रहे हैं और लता मंडप के अंदर पद्मावती, वासवदत्ता एवं चेटी बैठे हुए हैं। राजा उदयन एवं विदूषक को यह ज्ञात नहीं है कि हमारे द्वारा की जा रही चर्चा को किसी के द्वारा सुना जा रहा है। लता मंडप में बैठी हुई चेटी कहती है, भरतदारी के रुद्धा खलु स्मो वयम। हे राजकुमारी जी, हमने विदूषक और राजा को इस लता मंडप में आने से रोक लिया है और वे बाहर ही बैठ गए हैं। पद्मावती कहती है, दिष्टोपविष्टा आर्यपुत्र आर्यपुत्र सौभाग्य से वहाँ पर बैठ गए हैं। वासवदत्ता आत्मगतम मन ही मन कहती है, दिष्टा प्रकृति स्थ शरीर आर्यपुत्र। सौभाग्य से आर्यपुत्र पूर्ण रूप से स्वस्थ और कुशल हैं। चेटी कहती है, भरतदारी के साश्रुपाता खलवायारा दृष्टि ही। कि हे राजकुमारी, इस आर्या वासवदत्ता की आँखों में आँसू आ रहे हैं, आँसू गिर रहे हैं। वासवदत्ता कहती है, ऐसा खलु मधुकराणानिव अविनयात काश कुसुम रेणुना पतितेन सोदका में दृष्टि। इन भौरों के कारण जो उड़ी हुई है काश पुष्प का पराकण जिसमें, और वो पराकण मेरी आँखों में गिर जाने से मेरे आँखों से अश्रु बह रहे हैं। पद्मा कहती है, युज्यते हो सकता है। विदूषक कहता है फिर, भो शून्यम खलुदम प्रमदवनम प्रष्टव्यम किंचिदस्मि पृच्छामि भवन्तम। विदूषक महाराज से कहता है कि महाराज, यह प्रमदवन बिल्कुल शून्य है। मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ, क्या पूछूँ?
राजा कहता है, छंदसः, बिना संकोच के इच्छा अनुसार तुम पूछिए। विदूषक कहता है, का भवतः प्रिया तदानीं तत्र भवति वासवदत्ता इदानीं पद्मावती वा। मैं एक प्रश्न आपसे पूछना चाहता हूँ, मेरे मन में जिज्ञासा है कि आपको कौन प्रिय है? उस समय की पद्मावती, उस समय की महारानी वासवदत्ता अथवा इस समय की राजकुमारी पद्मावती। राजा कहता है, किम इदानीं भवान महति बहुमान संकटे माम न्यस्यति। आप मुझे इस समय बहुत बड़े संकट में क्यों डाल रहे हो, विपत्ति में डाल रहे हो? पद्मावती कहता है, हला यादृशे संकटे निक्षिप्त आर्यपुत्र। अरे सखी, इस आर्यपुत्र को कैसे संकट में डाल दिया गया है? वासवदत्तात्मकतम अहम च मंदभाग्य, और मैं भी मंदभाग्य ने संकट में डाल दी गई हूँ। विदूषक कहता है, स्वेरम स्वेरम भवतु भवान एकोपरता अपरा असन्निहिता। हे राजन, आप निसंकोच होकर के अपने मनोगत भावों को अभिव्यक्त कीजिए, क्योंकि एक तो मृत्यु को प्राप्त हो चुकी है और दूसरे निकट नहीं है, पास में नहीं है। राजा कहता है, वयस्य न खलु ब्रूयाम भवास्तु मुखरः। मैं तुमसे नहीं कहूँगा, तुम वाचा लो, तुम्हारी बात मुँह से कहीं और निकल जाएगी, इसलिए तुमसे कहना ठीक नहीं है। पद्मावती एतावता भणितम आर्यपुत्रेण, आर्यपुत्र के द्वारा अपने मनोभावों को व्यक्त कर दिया गया है। विदूषक कहता है, भो सत्येन शपे कस्यपि नाख्यासे ऐसा संदृष्टिया में जीवा। मैं कसम खाता हूँ, सौगंध खाता हूँ, किसी से भी नहीं कहूँगा। ये लो, मैंने अपनी जीवा काट ली, शांत हो गया, चुप हो गया। राजा नोत्सहे नोत्सहे खले वक्तुम। हे मित्र, मुझे कहने में रुचि नहीं है, साहस नहीं हो पा रहा है, कहने की भावना नहीं है। पद्मावती कहती है, अहो अस्य पूर्वभागिता एतावता हृदयम न जानाति। अरे इस जिद्दी और हठी को तो देखो कि ये इसके ऊपर भी राजा के हृदय की बात को नहीं जान पा रहा है। वह बार बार उनसे अपने मनोगत भावों को कहने के लिए जिद कर रहा है। <clears throat> विदूषक कहता है, किम न भणति मम अनाख्यात्या अस्मिन् शिलापट्टकान्तं शक्यमेक पदमपि गन्तुम एषः रुद्धोऽपि भवान्। क्या आप मुझसे नहीं कहोगे? बिना कहे हुए आप इस शिलाखंड से एक कदम भी आगे नहीं जा सकते। यह लो, मैंने आपको रोक लिया। राजा किम बलात्कारण? क्या ज़बरदस्ती है? विदूषक कहता है, आम बलात्कारण, हाँ हाँ ज़बरदस्ती है। राजा कहता है, तेन ही पश्यताम तावत, तो ठीक है, देख लेते हैं तुम मुझे कैसे रोक पाते हो या कैसे निकाल पाते हो। तो विदूषक कहता है, प्रसिद्धतु ही प्रसिद्धतु भवान, ये महाराज प्रसन्न हो जाइए। वयस्य भावेन शापितो अस्मि यदि सत्यम न भणति, तुम्हें अपनी मित्रता की सौगंध है यदि आप सत्य नहीं कहते हो। राजा कहता है, का गति श्रूयताम, अब कोई उपाय नहीं है तो फिर सुनो। श्लोक संख्या पाँच। पद्मावती बहुमता मम यद्यपि रूपशील माधुर्ये वासवदत्ताबद्धम न तो तावन में मनोहरते। यद्यपि रूपशील माधुर्ये पद्मावती मम बहुमता तो वासवदत्ताबद्धम में मनः तावत हरति। यद्यपि रूपशील माधुर्य, रूप में, शील में और माधुर्य में पद्मावती बहुमता, मुझे पद्मावती अधिक प्रिय है, किंतु वासवदत्ताबद्धम में मनः, लेकिन वासवदत्ता में आसक्त या अनुरक्त मेरे मन को, मे मनः तावत न हरती, वह आकृष्ट नहीं कर पा रही है, खींच नहीं पा रही है, हटा नहीं पा रही है। यद्यपि सौंदर्य में, शील और चरित्र में और वचनों के माधुर्य में पद्मावती मुझे अत्यधिक प्रिय है, परंतु वासवदत्ता में आसक्त मेरे मन को वह आकृष्ट नहीं कर पा रही है। राजा उदयन विदूषक के प्रश्न का उत्तर देते हुए अपने मनोगत भावों को अभिव्यक्त करता हुआ कहता है कि हे मित्र, पद्मावती अत्यंत सौंदर्ययुक्त है, उत्तम चरित्रवान है और बहुत ही मधुर भाषिणी है, मृदुभाषी है। इन गुणों के कारण पद्मावती मुझे अत्यंत प्रिय है, परंतु ऐसी स्थिति होने पर भी वासवदत्ता में आसक्त मेरे मन को पद्मावती खींच नहीं पा रही है। अर्थात वासवदत्ता में लगे हुए मेरे मन को इस नवोढ़ा पद्मावती के द्वारा पूर्ण रूप से आकृष्ट नहीं किया जा रहा है।
संस्कृत व्याख्या देखते हैं। राजा उदयन विदूषकं कथयति यत् यद्यपि सौंदर्य सदाचार प्रिय भाषण आदि गुणै मगध राजपुत्री पद्मावती मम बहु प्रियास्ति, तथापि सा पद्मावती वासवदत्तायाम् अनुरक्तं मम मानसं नाधिकम् आकर्षयति। वासवदत्ताया स्वगुणैः आकृष्टं मम हृदयं सा पद्मावती वशीकर्तुं न प्रभवति। इस पद्य में राजा उदयन ने एक साथ दो नायिकाओं के प्रति अपना अनुराग व्यक्त किया है और उसमें भी वासवदत्ता के प्रति अपने अनुरक्ति को अभिव्यक्त किया है। आर्या छंद है और विशेषोक्ति अलंकार प्रयुक्त हुआ है। व्याकरण टिप्पणी में हम देखते हैं, रूपशील माधुर्ये रूपम च शीलम च माधुर्यम च इति समाहार द्वंद्व समास है। वासवदत्ता बद्धम, वासवदत्तायाः बद्धम, वासवदत्ता में बंधा हुआ, बद्ध धातु और क्त प्रत्यय है, सप्तमी तत्पुरुष समास है। पुनः वासवदत्ता कहती है, आत्मगतम भवतु भवतु दत्तम वेतनम अस्य परिखेदस्य अहो अज्ञातवासोप्यत्र बहुगुणम संपद्यते। बस बस इस विरह दुख का मूल्य पुरस्कार आपने दे दिया है। अहो अज्ञातवश ही बहुत गुणवान मेरे लिए साबित हो रहा है। चेटी कहती है, भरतदारी के अदाक्षिण्यम खलु भरता। राजकुमारी जी, निश्चय ही राजा हैं, वे उदार नहीं हैं। चेटी कहती है, पद्मावती कहती है, हला मामेवं सदाक्षिण्ये आर्यपुत्र य इदानीम अप्यार्यायाः वासवदत्तायाः गुणान् स्मरति। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, आर्यपुत्र बहुत ही उदार हैं। यदि ऐसा नहीं होता तो वो अभी तक वासवदत्ता के गुणों को स्मरण नहीं करते, याद नहीं करते। वासवदत्ता भद्रे अभिजनस्य सदृशम मंत्रितम। हे भद्रे, आपने अपने कुल और वंश की मर्यादा के अनुसार ही कहा है। राजा उक्तम मया भवानीम इदानीम कथयतु का भवतः प्रिया तदा वासवदत्ता इदानीम पद्मावती वा।
राजा भी अपने मित्र विदूषक से कहता है कि मैंने तो अपने मनोगत भावों को अभिव्यक्त कर दिया, कह दिया, अब आप ही कहिए, आपको कौन अधिक प्रिय लगती है, उस समय की वासवदत्ता या इस समय की पद्मावती? पद्मावती कहते आर्यपुत्रो भी वसंत का समर्थ। अरे आर्यपुत्र भी वसंतक हो गए, वो भी उन्हीं के समान आचरण कर रहे हैं। विदूषक कहते हैं किम में प्रलपितेन उभय अपि तावत भवत्यो में बहुमते। मेरे कहने से क्या लाभ है, मेरे प्रलाप से निरर्थक बकवास से क्या फायदा है, मुझे तो दोनों महारानी अत्यंत प्रिय हैं। राजा वैधेय मामेवं बलात् श्रुत्वा किम इदानीं नाभिभाषते। हे मित्र, तुमने मुझसे तो जबरदस्ती पूछ लिया और जब अपनी बारी आई तो तुम नहीं कहोगे? विदूषक किम ममापि बलात्कारण, क्या मुझे भी जबरदस्ती सुनना चाहते हो? अतः किम बलात्कारण। राजा कहते हैं हाँ हाँ और क्या, जबरदस्ती सुनना चाहता हूँ। विदूषक कहता है तेन ही न शक्यम शक्यम श्रोतुम, तो आप मुझसे भी नहीं सुन सकते। राजा कहता है प्रसीदतु प्रसीदतु महाब्राह्मण स्वेरम स्वेरम अभिधीयताम। हे महाब्राह्मण, प्रसन्न हो जाइए और अपनी इच्छानुसार स्वच्छापूर्वक कहिए। तो विदूषक भी अपने मनोगत भावों को अभिव्यक्त करता हुआ कहता है इदानीं शृणोतु भवान, ये महाराज आप सुनिए। तत्र भवती वासवदत्ता में बहुमता, मुझे महारानी वासवदत्ता अधिक प्रिय है। तत्र भवती पद्मावती तरुणी दर्शनीया अकोपना अनहंकारा मधुरवाक सदाक्षिण्य। यद्यपि देवी पद्मावती तरुणी है, युवती है, देखने योग्य है, सुंदरी है, अकोपना मने क्रोध रहित है, अनंकार अनहंकार मने अहंकार से रहित है, मधुर वाक मने मृदुभाषिणी है और सदाक्षिण्या मने उदार भी है। इतनी सारी विशेषता एक साथ विदूषक के द्वारा बताई गई है। अयम चापरो महान गुण, लेकिन वासवदत्ता में इन सब के अतिरिक्त तो एक और महान गुण था। स्निग्धेन भोजनेन माम प्रत्युदगच्छति वासवदत्ता कुत्र न खलु गत आर्य वसंत गई। बहुत ही स्वादिष्ट भोजन लेकर के और मुझे ढूंढती थी खिलाने के लिए और कहती थी आर्य वसंत कहाँ हैं।
वासवदत्ता मन ही मन, भवतु भवतु वसंतकः स्मरेतादिनीम एतद। अच्छा अच्छा वसंतक, अब आप मुझे इस प्रकार याद कर रहे हैं, इस प्रकार मुझे स्मृति में बना रहे हैं। राजा कहता है, भवतु भवतु वसंतकः सर्वम एतद कथिष्ये देव्ये वासवदत्ताये। वसंतक, मैं ये सब बातें देवी वासवदत्ता से जाकर के कह दूँगा। विदूषक कहता है, अविहा वासवदत्ता, कुत्र वासवदत्ता, चिरात खलु प्रता वासवदत्ता। हाय वासवदत्ता कहाँ है? उन्हें तो मरे हुए बहुत लंबा समय हो गया है। राजा सविषादम, राजा अत्यंत शोक के साथ में एवं उपरता, क्या वासवदत्ता वास्तव में मर गई है? और श्लोक संख्या छह पढ़ता है, अनेन परिहासेन व्याक्षिप्तं मे मनस्त्वया ततो वाणी तथैवेयं पूर्वाभ्यासेन निःसृता। अनेन परिहासेन त्वया मे मनः व्याक्षिप्तं ततः पूर्वाभ्यासेन इयं वाणी तथा एव निःसृता। अनेन परिहासेन मन इस परिहासपूर्ण वचनों के द्वारा त्वया मे हृदय व्याक्षिप्तम, तुम्हारे द्वारा मेरे हृदय को व्याकुल कर दिया गया है। इसलिए पूर्वाभ्यासेन पहले अभ्यास से ही इयं वाणी, यह वाणी तथा निसृता इस प्रकार से निकल गई। राजा विदूषक से कहता है कि हे मित्र, देवी वासवदत्ता और देवी पद्मावती से कौन अधिक प्रिय है? इस प्रकार के परिहास वचनों के द्वारा प्रिय वासवदत्ता का स्मरण दिला दिया है। अतः मेरा मन वासवदत्तामय हो गया है और ऐसा प्रतीत ही नहीं हो रहा है कि वो मृत्यु को प्राप्त हो चुकी है, वह जीवित है, यह भाव मेरे मन में आ गया और इसलिए अचानक मेरे मुंह से इस प्रकार की बात निकल गई। इस अभ्यास के कारण ही मैं वासवदत्ता से कह दूंगा, यह वाणी मेरे मुंह से निकली।
संस्कृत व्याख्या देखते हैं। राजा विदूषकं कथयति यत् पूर्वोक्तेन परिहासवाक्येन का भवतः प्रिया? तदानीं तत्र भवति वासवदत्ता, इदानीं पद्मावती वा? त्वया मम चित्तं शोकाकुलं कृतम्। तस्मादेव कारणात् पूर्वसंस्कार प्रभावात् इयं मम वाणी पूर्वसमयतुल्या एव निर्गता। अर्थात त्वदीयः परिहासेन वासवदत्ताया उपरतायाम् अपि साधुनापि वर्ततः इति मत्वा सर्वम् एतद् कथिष्ये देव्यै वासवदत्तायै इति वाणी निर्गता। अनुष्टुप छंद प्रयुक्त है, स्मरण अलंकार इसमें प्रयुक्त हुआ है और व्याकरणात्मक टिप्पणी में देखते हैं, व्याक्षिप्तम वी आंग उपसर्ग पूर्वक क्षिप धातु और क्त प्रत्यय मिलकर व्याक्षिप्त है। पूर्वाभ्यासेन पूर्वश्च असो अभ्यास तेन कर्मधारय समास है और निस उपसर्ग पूर्वक सृ धातु क्त और टा प्रत्यय मिलकर के निस्रता बना है। तथैवेयम तथा इव इयम वृद्धि और गुण संधि इसमें प्रयुक्त हुई है। पद्मावती कहते स्मरणीय खलु कथा योगो नृसेन विसंवादितः। लता मंडप में बैठी हुई पद्मावती, वासवदत्ता और चेटी भी राजा उदयन और वसंत के वार्तालाप को सुन रहे हैं और बीच बीच में वे अपने मनोगत भावों को भी व्यक्त कर रहे हैं। पद्मावती कहती है, इस सुंदर कथा के प्रसंग में इस वसंत के द्वारा क्षुब्ध कर दिया है, बिगाड़ दिया गया है इसको। वासवदत्ता कहती है, आत्मगतम मनि मन, भवतु भवतु विश्वा विश्वतास्मि, अहो प्रियम नाम ईदृशम वचन प्रत्यक्षम श्रूयते। अच्छा अच्छा मैं पूर्ण रूप से आश्वस्त हो गई हूँ। यह अति प्रिय वचन है जो मैंने अप्रत्यक्ष रूप से सुना है, जो राजा के मेरे प्रति अत्यंत अनुराग और प्रेम को प्रदर्शित करते हैं। विदूषक कहते हैं, धारयतु धारयतु भवान अनतिक्रमणीयो ही विधि ईदृशम इदानीम एतद। हे महाराज, आप धैर्य को धारण कीजिए, धैर्य को धारण कीजिए।
कोई भी भाग्य का उल्लंघन नहीं कर सकता है। अब तो ऐसा ही है, हमें वासवदत्ता के बिना ही जीने का अभ्यास कर लेना चाहिए। राजा वयस्य न जानामि भवान अवस्थाम कुतः। हे मित्र, आप मेरी मनोगत अवस्था को, मेरे चित्त की उस स्थिति को नहीं जान पा रहे हो, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है, चतुर्थ अंक का सातवां श्लोक। दुखम त्यक्तुम बद्ध मूलोनुरागः स्मृत्वा स्मृत्वा याति दुखम नवत्वं यात्रा त्वेषा यद विमुच्येह वाष्पम प्राप्तान्रता याति बुद्धि प्रसादम। बद्ध मूल अनुरागः दुखम त्यक्तुम। स्मृत्वा स्मृत्वा दुखम नवत्वं याति तु एषा यात्रा यत इह वाष्पं विमुच्य बुद्धि प्राप्तान्यता प्रसादम याति। बद्ध मूल मने बहुत ही प्रगाढ़ परिपुष्ट है अनुराग जिसमें प्रेम ऐसा त्यक्तुम उसको छोड़ना या त्यागना बहुत ही दुखद है, कठिन है, दुष्कर है। स्मृत्वा स्मृत्वा दुखम नवत्वम याति, स्मरण करते हुए बार बार उसको याद करते हुए दुख पुनः नवीनता को प्राप्त हो जाता है। तू ऐसा यात्रा, यह तो लोक व्यवहार है, संसार की नीति है कि यह वाष्पम विमुच्य, कि यहाँ पर आँसू बहा करके, अश्रु बहा करके बुद्धि प्राप्तम नृता प्रसादम याति। बुद्धि जो है वह उऋण होकर के और प्रसन्नता को प्राप्त करती है। बहुत ही प्रगाढ़ अनुराग या प्रेम को छोड़ना अत्यंत कठिन होता है। बार बार उसे स्मरण करने पर दुख पुनः नवीन हो जाता है, पुनर्जीवित हो जाता है। किंतु यह तो संसार की स्थिति है, लोक स्थिति है कि यहाँ पर आँसू बहा करके और बुद्धि है वह प्रियजनों के ऋण से उन्मुक्त होकर के और प्रसन्नता को प्राप्त होती है। हिंदी व्याख्या देखते हैं इसकी। राजा उदयन अपनी शोकावस्था को प्रकट करता हुआ विदूषक से कहता है कि हे मित्र, चिरकाल तक साथ में रहने के कारण वासवदत्ता के प्रति मेरा प्रेम है, वह अत्यंत गहरा है। ऐसा सार्थक और परिपुष्ट प्रेम भूलना अत्यंत दुष्कर और कठिन है। दुर्भाग्यवश यदि प्रिय व्यक्ति से वियोग हो जाता है तो वो स्थिति और भी अधिक दुखद हो जाती है, क्योंकि बार बार उसका स्मरण करने पर दुख प्रतिक्षण नवीनता को प्राप्त होता जाता है। किंतु संसार का यह व्यवहार भी है कि मनुष्य अपने प्रियजन की मधुर स्मृति में आँसू बहाकर और उसके ऋण से मुक्त हो जाता है। इस प्रकार बुद्धि है, वह फिर से नवीनता को या प्रसन्नता को प्राप्त होती है। तात्पर्य यह है कि आँसू बह जाने के बाद में व्यक्ति का चित्त हल्का हो जाता है और उसके मन को शांति प्राप्त होती है। संस्कृत व्याख्या देखेंगे। वासवदत्ता विरहाकुल राजा उदयन विदूषकं प्रति कथयति यत् बद्ध मूल अनुरागः विस्मर्तुं महद दुःखं भवति। अतः वासवदत्तायां स्मृतिपथाद् अपनेतुं न शक्नोमि। प्रेम पातस्य भूयो स्मरण अनुभूति दुःखं नूतनत्वं प्राप्नोति। परन्तु एषा लोकस्थिति यत् अस्मिन् जगति वाष्पं विसृज्य प्राप्तानरण्यो बुद्धि प्रसन्नताम् अधिगच्छति। प्रिय व्यक्ति की स्मृति होने पर हृदय शोक का दुख आँसू के रूप में बाहर निकल जाना ही श्रेयस्कर होता है। यह भाव इस पद्य में व्यक्त हुआ है। शालिनी छंद है, अनुप्रास अलंकार प्रयुक्त हुआ है। व्याकरण टिप्पणी में बद्ध मूल, बद्धम मूल यस्य सह बहुव्रीहि समास है। त्यक्तुम त्यज धातु और तुमुन प्रत्यय मिलकर त्यक्तुम बना है। स्मृत्वा में स्मृ धातु और क्त्वा प्रत्यय मिलकर के स्मृत्वा शब्द बना है। प्राप्तानरण्याम अविद्यमान ऋणम यस्य सह अऋणः नञ् तत्पुरुष समास है। और प्राप्तम आरण्यम आनरण्यम यस्या सा बहुव्रीहि समास है। विमुच्य में वि उपसर्ग पूर्वक मुंच धातु और ल्य प्रत्यय मिलकर के विमुक्त शब्द बना है।